अलो गैस और वेलकम तो अमेंदीब क्रेशन यूट्यूब चैनल गैस किसी भी परसन का वेट कम हो या जादा बट पेट के निचले हिस्से के फैट से हर कोई परिशान रहता है गलत लाइफस्टाइल और गलत खाने पीने की वज़ा से ये फैट होता है इसे चुपाने के लिए आप क्या कुछ नहीं करते बट इसे चुपाना एक स्लूशन नहीं है अब टाइम आ गया है कि आप इस लोर बैली फैट से फाइट करें आज इस वीडियो में आप इसी चीज के बारे में जानेंगे कि इसे कम कैसे करना है आप जितना हो सके शुगर को वाइट करें चीनी एक ऐसी चीज है जिसके जादा खाने से बहुत सी बिमारियां हो सकती है अगर आप जल्दी से जल्दी पेट की चर्वी कम करना चाहते हैं तो चीनी को खाना एकदम बंद कर दें अगर आपके घर में भी कोई मीठा खाने का शुकीन है तो उसे भी चीनी कम खाने की एडवाइज दे गाइज ओमेगा 3 फैटी एसीड शरीर के लिए काफी बेनिफिशल है नॉन वेजिटिरियन्स ओमेगा 3 फैटी एसीड फिश के जरीए ले सकते हैं क्योंकि फिश में ये प्रॉपर कॉंटिटी में होता है इसके अलावा जो वेजिटिरियन्स हो वो अक्रोट, अत्ता गोबी, फूल गोबी जैसे फूट से ओमेगा 3 ले सकते हैं गाइज अगर आप सोचते हैं कि हजार पुश अप्स लगाने से या क्रंचिस मारने से कंट्रोल में रहते हैं, वाइटस मिन सी की मदद से कानिटिन भी बनता है जो फैट बर्न करता है आप ओरेंजिज, हिमला मिर्च, लेमन, टोमैटोज से वाइटमिन सी ले सकते हैं बेट की चरबी कम करने के लिए सही डाइट प्लाइन बनाएं, इसके लिए आप अपने ट्रेनर और डाइटिशन की भी हल्प ले सकते हैं अपने फूड को फाइबर रिच रखें, ओली और फ्राइड फूड की जगा स्टीमड और बॉयल फूड कंज्यूम करें ध्यान रखें कि फैट कम करने के लिए खाना नहीं छोड़ें, खाने को थोड़ी थोड़ी क्वंटिटी में 5-6 मिल्स में कंज्यूम करें वाइस फैट नहीं एक दिन में बनता है और नहीं एक दिन में जाता है, इसके लिए आपको अपना लाइफस्टाइल ठीक करना ज़रूरी है सही डाइट के साथ सही एकसराइज करें तो बैली फैट कम हो सकता है अगर आप बैली फैट कम करना चाहते हैं तो जंक फूड, पॉइली फूड, मसाले और शुगर से दूरी रखने में ही भलाई है गाइस अगर आपको ये वीडियो मैनिफिशल लगी तो इसे लाइक को शेयर करें और सब्सक्राइब करें अमंदीब क्रेशन यूट्यूब चैनल फॉर मोर सच वीडियोज तिल रन स्टे फिट एंड स्टे हल्दी